दोस्तों, आज के इस लेक्चर में हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध जब हम पढ़ेंगे, भारतीय विदेश नीति पढ़ेंगे, तो उसके लिए जो टर्म्स यूज होंगे वो, और भारतीय विदेश नीति का अभी तक हमने जो पढ़ा है उन सब के बारे में थोड़ा सा विस्तार से व्याख्या एक बार फिर से इस वीडियो में हम देखेंगे, ताकि आप अच्छे से समझ सकें आगे आने वाली चीज़ों को। यदि आपने ये जो चौथा वीडियो है, ये चार वीडियो देख लिया तो आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध और भारतीय विदेश नीति, भारत का विदेशी राज्यों और पड़ोसी राज्यों जो संबंध है उसमें क्या-क्या आधारभूत सिद्धांत हैं, उनको समझने में मुश्किल नहीं होगी। तो शक्ति की जहां तक बात की जाती है, शक्ति के बारे में हमने बताया था राष्ट्रीय शक्ति क्या होती है। प्रत्येक राष्ट्र अपनी शक्ति को बढ़ाने में लगा हुआ है। क्यों बढ़ाने में लगा हुआ है? क्योंकि वह अपने पड़ोसी राष्ट्र के सापेक्ष या फिर जो उसका प्रतिस्पर्धी राष्ट्र है उसके सापेक्ष अपनी शक्ति बढ़ाने में लगा रहता है। सापेक्ष शक्ति मतलब क्या होता है? जैसे भारत, पाकिस्तान और चीन को ले लीजिए। आज भारत के पास पाकिस्तान से ज्यादा शक्ति है तो पाकिस्तान अपनी शक्ति बढ़ाने में लगा हुआ है ताकि वह भारत से प्रबल हो जाए। वहीं चाइना भारत से ज्यादा शक्तिशाली है तो भारत चीन से ज्यादा अपनी शक्ति बढ़ाने में लगा हुआ है कि चीन से ज्यादा अग्रता हासिल कर ले। तो इस तरह से एक शक्ति का संतुलन करने के लिए, शक्ति को संतुलित करने की होड़ हर जगह लगी रहती है। जैसे कोई देश परमाणु शक्ति संपन्न है तो अगला देश क्या करेगा, उसका प्रतिस्पर्धी राष्ट्र क्या करता है कि वह भी परमाणु शक्ति पाने की जुगाड़ में लगा रहता है। तो इस तरह शक्ति लोग बढ़ाने के चक्कर में लगे रहते हैं। तो शक्ति के मुख्यतः दो रूप पाए जाते हैं दोस्तों। प्रत्येक देश अपनी, प्रत्येक देश अपनी विदेश नीति को या विदेश जो राष्ट्रीय हित हैं उनको साधने के लिए शक्ति का प्रयोग करता है। यह शक्ति दो रूपों में पाई जाती है, हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर। हार्ड पावर के अंतर्गत, जैसे हार्ड पावर नाम से ही स्पष्ट है कि किसी को धमका कर, डरा कर, सैन्य शक्ति के बल पर कोई कार्य किसी से करवा लेना या उसके बल पर अपना, अपनी बात को मनवा लेना, अपना नियंत्रण स्थापित कर लेना, प्रभुत्व स्थापित कर लेना, यह क्या कहलाता है? हार्ड पावर कहलाता है। ठीक है, जिसकी परिणति युद्ध के रूप में अक्सर देखी जाती है। तो देश या युद्ध की धमकी के रूप में या युद्ध के भय के रूप में देश की सैनिक शक्ति को हार्ड पावर के अंतर्गत रखा जाता है, क्योंकि जो हार्ड पावर है उसका वाहक कौन होता है? सेना ही होती है। जैसे अमेरिका अपनी सेनाओं पर जितना खर्च करता है उसके बाद आने वाले बारह राज्यों के खर्च उसके बराबर नहीं है। अर्थात जो सेनाओं पर खर्च होता है, यूएसए जो खर्च करता है, उसके आधुनिकीकरण अन्य चीजों पर, सुविधाओं पर, उतना बारह राज्यों के खर्च भी अगर मिला दिए जाएँ तो उसके बराबर नहीं है। ठीक, उसी के बल पर चूँकि उसका विश्व पे नियंत्रण कायम है। सॉफ्ट पावर क्या होता है? कूटनीति के द्वारा, आपसी बातचीत के द्वारा, ठीक, वैचारिक अथवा सांस्कृतिक संस्कृति के द्वारा गैर सैनिक शक्ति इसमें बढ़ाई जाती है। तो सॉफ्ट पावर के द्वारा भी कहीं ना कहीं हार्ड पावर को ही बढ़ाने का प्रयास किया जाता है। आर्थिक संसाधन, सैन्य संसाधन जुटाए जाते हैं, ठीक, जिससे हम हार्ड पावर को भी अपने मजबूत करते हैं और सॉफ्ट पावर के द्वारा अपने कार्यों को सिद्ध करने का प्रयास करते हैं। हार्ड पावर और सॉफ्ट पावर के मिले जुले प्रयोग को ही स्मार्ट पावर के रूप में व्यक्त किया जाता है। भारत, चाइना जैसे देश, यूएसए भी आज के समय में अगर देखा जाए तो जितने बड़े राष्ट्र हैं दोनों स्मार्ट पावर के रूप में ही प्रयोग करते हैं। अर्थात हार्ड पावर, जहाँ पर हार्ड पावर की जरूरत है वहाँ हार्ड पावर, जहाँ सॉफ्ट पावर की जरूरत है वहाँ पर सॉफ्ट पावर का प्रयोग करना या फिर दोनों का हल्का फुल्का प्रयोग करना, यही मिला जुला प्रयोग स्मार्ट पावर के रूप में इसको व्यक्त किया जाता है। पूछ सकता है बीस शब्दों में स्मार्ट पावर क्या होता है। कुछ और टर्म्स हैं जैसे जीरो सम गेम है और नॉन जीरो सम गेम है। जीरो सम गेम का सीधा तात्पर्य होता है कि जब सीधा सीधा दो देशों को यदि एक को नुकसान हो जाए तो दूसरे को एकदम डायरेक्ट प्रत्यक्ष लाभ हो जाए, जैसा कि युद्ध में देखा जाता है। ठीक है, दो देशों में युद्ध हो, एक देश जीत जाए तो दूसरा हार जाता है, अर्थात दूसरे की हार, दूसरे, दूसरे की हार जो है पहले की जीत पर निर्भर है। दूसरा हार गया तो पहला जीत जाता है, दूसरे का नुकसान हुआ तो पहले को फायदा हो जाता है। तो इसको जीरो सम गेम कहते हैं। राज्यों के बीच विशुद्ध संघर्ष की स्थिति जिसमें एक के विजय का अभिप्राय दूसरे की पराजय हो, ठीक है, इसलिए देशों के बीच होने वाले युद्ध में एक देश के लाभ का आशय दूसरे का सीधा घाटा होता है। शीत युद्ध के दौर की राजनीति को जीरो सम गेम के रूप में व्यक्त किया जाता है। उस समय दो गुट में पूरा विश्व विभाजित हो गया था, दो ध्रुवी विश्व हो गया था। यदि किसी भी तरह एक पक्ष को घाटा होता था, दूसरे पक्ष को फायदा होता था, उसी कारण की वजह से, ठीक, तो इसको जीरो सम गेम कहते थे। नॉन जीरो सम गेम क्या होता है दोस्तों? वर्तमान विश्व की अंतर्राष्ट्रीय राजनीति को इसके द्वारा व्यक्त किया जाता है। इसके अनुसार क्या होता है, लोग एक दूसरे के सहयोग से आगे बढ़ते हैं, अर्थात एक को लाभ सबको लाभ, एक को घाटा सबको घाटा, इसको नॉन जीरो सम गेम कहते हैं। इसके अनुसार राज्यों के बीच सहयोग सभी के लिए लाभदायक होता है, जबकि राज्यों के बीच युद्ध सभी के लिए विनाशक होता है।
अब हम भारतीय विदेश नीति का विकास उसके तीनों चरणों के बारे में पढ़ेंगे, कैसे कैसे विकास हुआ और वर्तमान में जो मोदी गवर्नमेंट है, मोदी सरकार है, उसका क्या, उसकी नीति में कैसे परिवर्तन देखा जा रहा है। आप देख रहे हैं कि विदेश मंत्रालय पहले मुख्य भूमिका में रहता था, आज से पहले की सरकारों में आपने देखा होगा, वर्तमान में प्रधानमंत्री की मुख्य भूमिका हो गई है। तो ऐसा क्यों है? सबसे बड़ा रीजन तो यही कि बहुमत की सरकार है। जब बहुमत की सरकार होती है तो प्रधानमंत्री बहुत ही राजनीतिक रूप से प्रबल हो जाता है, बहुत शक्तिशाली हो जाता है। ठीक है, ऐसी शक्तिशाली सरकार विदेश नीति में स्वयं जो प्रधानमंत्री है उसकी भूमिका बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाती है, जैसा कि इस समय देखा जा रहा है। तो एक एक चरण वाइज हम पढ़ेंगे, विश्लेषण करेंगे। ठीक है, यू पिछली बार पिछली यूपीएससी के एग्जाम में पूछा भी गया था, यूपीपीसीएस में भी मोदी की जो विदेश यात्रा उसके संबंध पूछा गया था, उसमें आर्थिक क्या लाभ होगा भारत को ये भी पूछा गया था। तो ये प्रश्न बहुत महत्वपूर्ण बनता है। तो आइए देखते हैं भारतीय विदेश नीति का विकास कैसे हुआ। पहला चरण क्या हुआ? पहला चरण जब भारत आजाद हुआ था तो उसके सामने क्या परिस्थितियाँ थी। हालाँकि एक बार हम चर्चा कर चुके हैं पहले वाले वीडियो में, देख लीजिएगा, लेकिन फ्लो में आने के लिए फिर से एक बार चर्चा कर दे रहे हैं। घरेलू परिस्थितियाँ क्या थी, वैश्विक वातावरण क्या था। तो घरेलू परिस्थितियाँ देखा जाए तो साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद, रंगभेद नीति के विरोध के परिणाम स्वरूप भारत आजाद हुआ था। इन सब का विरोध किया था। तो इसका अर्थ है कि कि भारत की जो विदेश नीति रहेगी उस समय इन सब के विरोध में ही रहेगी। साम्राज्य साम्राज्य साम्राज्यवाद का विरोध करना, उपनिवेशवाद का विरोध करना, ठीक, रंगभेद की नीति का विरोध करना, ये सभी जो है भारत की विदेश नीति का प्रमुख अंग इसीलिए बनाए गए। दूसरी जो घरेलू परिस्थिति दोस्तों, आर्थिक रूप से विपन्नता थी, आर्थिक रूप से बहुत ज्यादा शोषण हो चुका था, बहुत पिछड़ा था भारत, तकनीकी रूप से पिछड़ापन था, आर्थिक विषमता बहुत ज्यादा थी। तो ऐसे में किसी वैश्विक पचड़े में पड़ के, जैसा कि शीत युद्ध का माहौल चल रहा था, दो गुटों में विश्व बट गया था, बहुत तनाव का माहौल चल रहा था, इस तनाव के माहौल में अपने आप को अलग रखना, स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करके अपने आप को आर्थिक रूप से तो सुदृढ़ करना, आर्थिक विकास करना एक बड़ी चुनौती थी। तो यह विदेश नीति का अंग बनाया गया। तीसरा, आजादी के बाद लोकतांत्रिक शासन प्रणाली को स्वीकार किया गया, लोकतांत्रिक मूल्यों को भी इसके साथ स्वीकार किया गया। राष्ट्रीय, सॉरी, राष्ट्रीय के साथ साथ अंतरराष्ट्रीय नीति या विदेश नीति में भी लोकतांत्रिक प्रणाली को ही अंगीकार किया गया, जिसमें वसुधैव कुटुंबकम, सबके साथ सबका विकास, ठीक है, अ, एक दूसरे की संप्रभुता का सम्मान करना, ठीक, ये सभी चीजें सम्मिलित की गई। देशी रियासतों के एकीकरण की समस्या तथा देश में होने वाले सांप्रदायिक दंगे के दंगे की ये माहौल भी था भारत में, तो देशी रियासतों के साथ एकीकरण, इसके अलावा जो आंतरिक समस्याएँ उत्पन्न हुई, सांप्रदायिक समस्याएँ उत्पन्न हुई, सांप्रदायिक दंगे हुए, इसके कारण भारत जो है अपने खुद के जो खुद की जो समस्याएँ थी, जो आंतरिक समस्याएँ थी, उसको भारत ने ज़्यादा महत्व दिया, इसके बजाय कि बाह्य जो मुद्दे थे, जो बाह्य समस्याएँ थी, उसमें हस्तक्षेप नहीं किया। भारत ने अपनी नीति बनाई कि किसी भी राष्ट्र, कोई भी राष्ट्र किसी दूसरे राष्ट्र के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप न करे। भारत ने संप्रभुता का हवाला दिया। संप्रभुता किसी भी राष्ट्र की संप्रभुता हनन नहीं होना चाहिए संप्रभुता का, इसलिए भारत ने जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन चलाया, जो गुटनिरपेक्ष आंदोलन का नेतृत्व भारत के प्रधानमंत्री, तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के द्वारा किया गया, उसका एक प्रमुख उद्देश्य के रूप में इसको भी अपनाया गया कि एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। ठीक है, पंचशील सिद्धांत में भी इस एक, ये एक प्रकार का सिद्धांत था। जो पाँच सिद्धांत थे उसमें एक सिद्धांत यह भी था कि एक राष्ट्र दूसरे राष्ट्र के आंतरिक मामलों में हस्तक्षेप नहीं करेगा। जो आंतरिक समस्याएँ हैं उसको सुलझाने में वह राष्ट्र स्वयं सक्षम होगा, अपनी आंतरिक समस्याओं को स्वयं सुधारेगा, वह किसी और का हस्तक्षेप बर्दाश्त नहीं करेगा। तो ये सभी मुख्यतः विदेश नीति जो घरेलू घरेलू परिस्थितियाँ थीं, विदेश नीति का निर्धारण करने में महत्वपूर्ण भूमिका इन्होंने निभाया। इसके अलावा जो वैश्विक वातावरण था, शीत युद्ध का माहौल था, अमेरिका और रूस दो ध्रुवीय विभाजन हो गया था विश्व का। पूंजीवादी विचारधारा का जो नेतृत्व कर रहा था अमेरिका कर रहा था, वहीं से जो है यूएसएसआर जो है, सोवियत रूस या सोवियत संघ जिसको कहा गया, वह समाजवादी या साम्यवादी विचारधारा का नेतृत्व कर रहा था। तो इनका पक्ष दो पक्षों में दो गुट बढ़ गए थे। यूएसए या पूंजीवादी विचारधारा के जो समर्थक थे यूएसए के साथ हो लिए, बाकी जो बचे हुए थे जो साम्यवादी विचारधारा के थे यूएसएसआर के साथ हो लिए, रूस के साथ हो लिए। वहीं भारत जैसे देश ने गुटनिरपेक्षता को अपना सिद्धांत बनाया, दोनों गुटों से दूर रहकर अपने देश के विकास को बढ़ाया या बढ़ाने की ओर आगे बढ़े। इसके अलावा स्वतंत्र विदेश नीति, इन दोनों देशों, इन दोनों गुटों से स्वतंत्र होकर स्वतंत्र विदेश नीति का पालन किया, ठीक है, ताकि एक बार फिर से साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद जैसे पचड़े में न पड़े, इन सब चीज़ों में न उलझ पाए और अपने देश का विकास कर पाए, जो कि बहुत पिछड़ी अवस्था में है। उस समय काफ़ी राष्ट्र नए नए जो है उदय हो रहे थे, नए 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 राष्ट्रों का स्वतंत्र नए राष्ट्र उभर रहे थे, जिनको तीसरी दुनिया का राष्ट्र कहा गया। इन सभी राष्ट्रों के साथ समस्या वही थी जो भारत के साथ थी, लगभग यही परिस्थितियाँ थीं। इसलिए भारत को इन सभी तृतीय जो तीसरी देश की तीसरी दुनिया के देश में जो राष्ट्र सम्मिलित थे, इनका नेतृत्व करने का अवसर प्राप्त हुआ और भारत ने इनको साथ लेकर के अपने विभिन्न उद्देश्यों को जो वैश्विक अब हो गए थे उनको उठाने का प्रयत्न किया। आज भी इसीलिए गुटनिरपेक्ष आंदोलन की जो महत्व है, जो महत्ता है, जो प्रासंगिकता है, बनी हुई है, आगे भी जारी रहेगी। इसके अलावा और भी जो परिस्थितियाँ थी वैश्विक, वह जैसे नाटो और वार्सा के रूप में दो सैनिक गठबंधनों का दो सैनिक गठबंधनों में विभाजित हो गई थी पूरी दुनिया। भारत ने इनसे दूरी बनाए रखी ताकि किसी भी प्रकार के अगर युद्ध होता है या युद्ध की परिस्थिति होती है तो उससे अपने आप को बचाया जा सके। पहले से आर्थिक रूप से बहुत पिछड़े थे और कोई भी अब जोखिम उठाने की स्थिति में भारत जैसे देश नहीं थे, तो इनसे दूरी बनाए रखी। इसी तरह पश्चिमी यूरोप, पूर्वी यूरोप में जो विभाजन हुआ, जो वहाँ पर घटनाएँ घटी, वहाँ से भी दूरी बनाए रखी। ठीक, इसके अलावा पूंजीवादी समाजवादी में जो परेशानी थी, इन दोनों विचारधाराओं से अलग होकर भारत ने उन परिस्थितियों के अनुसार ही मिश्रित अर्थव्यवस्था अपनाई। पूंजीवाद समाजवाद में से किसी को नहीं चुना। ठीक है, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था इसीलिए भारत ने अपनाई। उस समय की कंडीशन ऐसी थी, क्योंकि उस समय भारत यदि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था का अपनाता तो कहीं ना कहीं रसिया का सहयोग उसको न मिल पाता, जैसा कि आज तक मिलता यह है। इसी तरह समाजवादी अगर विचारधारा की तरफ जाता तो इसको समाजवादी गुट का या फिर दूसरे गुट का समझा जाता। तो इस गुट से, गुटबाजी से अलग रहने के लिए जरूरी था कि भारत एक ऐसी नीति नीति अपनाए जिसमें पूंजीवादी और समाजवादी विचारधाराओं की जो या जो ये अर्थव्यवस्था है उसके जो सकारात्मक तत्व हैं उनको अपनाया जाए, और वही किया भारत ने, उसी के साथ आगे बढ़ा। तो भारतीय विदेश नीति की कुछ जो शुरुआती रूप से मुख्य विशेषताएँ सामने आई, मूल विशेषता जिसको कहा जा सकता है, जो कहीं ना कहीं आज भी विद्यमान है, स्वरूप में चेंज हो सकता है, लेकिन जो आधार है वही है, मूल वही है, दर्शन वही है। वो क्या है? लोकतांत्रिक देश होने के कारण भारत के द्वारा स्वतंत्र और स्वायत्त विदेश नीति अपनाई गई। ठीक है, किसी का भी नियंत्रण स्वीकार नहीं किया गया। स्वतंत्र विदेश नीति को ही गुटनिरपेक्ष विदेश नीति के रूप में भी चित्रित किया गया, जिसके अनुसार भारत ने स्वयं को सैनिक गठजोड़ से अलग तथा अलग रखा तथा दोनों महाशक्तियों के साथ बेहतर संबंध बनाने का प्रयास किया। गुटनिरपेक्षता विदेश नीति के अलावा एक आंदोलन भी था जिसके द्वारा साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद और रंगभेद नीति का विरोध किया गया, क्योंकि भारत इन्हीं सबसे सैकड़ों सालों तक लड़ा था, अब फिर से इन सब की चपेट में नहीं आना चाहता था। इसके अलावा जो शस्त्रीकरण हो रहा था, जो शस्त्रों की होड़ चल रही थी, उस समय भारत ने विरोध किया उसका, निशस्त्रीकरण का समर्थन किया भारत ने, तो इसको भी इसमें शामिल किया गया भारत की विदेश नीति में। आज भी भारत निशस्त्रीकरण का समर्थन करता है, लेकिन वह उन नीतियों को नहीं मानता जो भेदभावपूर्ण है। भेदभावपूर्ण मतलब जो एन एनपीटी बना, ठीक है, सीटीबीटी बना, इन सब में कहीं न कहीं विकसित जो राष्ट्र हैं, जो परमाणु संपन्न राष्ट्र हैं, अमेरिका जैसे राष्ट्र हैं, इन्होंने भेदभावपूर्ण नीति अपनाई। आगे हम पढ़ेंगे जब निशस्त्रीकरण, तो उसमें इसको आपको विस्तार से समझाएंगे कि क्या उसमें भेदभावपूर्ण पॉइंट्स थे जिसका भारत विरोध करता है, इसीलिए भारत ने उस पर हस्ताक्षर नहीं किया है। ठीक है, एशियाई अफ्रीकी देशों के बीच एकता स्थापित करने के लिए चीन के साथ मित्रतापूर्ण संबंधों पर बल दिया गया। संयुक्त राष्ट्र संघ के आदर्शों में आस्था व्यक्त की गई, जो संयुक्त राष्ट्र संघ के लोकतांत्रिक आदर्श हैं उनमें आस्था व्यक्त की गई। तीसरी दुनिया अर्थात एशिया अफ्रीका के जो देश उस समय आजाद हुए के देशों के बीच एकता स्थापित करने का प्रयत्न किया गया। भारत कहीं न कहीं इन देशों का नेतृत्वकर्ता के रूप में उभरा। इन देशों का समर्थन आज भी भारत को हासिल होता है। नेहरू की विदेश नीति को नैतिकतावादी, आदर्शवादी माना जाता है और इन्होंने इस माध्यम के द्वारा देश के सामाजिक आर्थिक विकास पर बल दिया और हथियारों पर पैसा खर्च न करके शिक्षा, स्वास्थ्य और सार्वजनिक उद्यमों की स्थापना के लिए पैसा खर्च किया। हालांकि उन्नीस सौ बासठ में जो चाइना के द्वारा युद्ध छेड़ दिया गया, भारत अपनी विदेश नीति और रक्षा नीति पर विचार करने पर मजबूर हो गया और इसमें आमूलचूल परिवर्तन बाद में देखे गए। ठीक है, भारत ने सोचा था कि चाइना के साथ, चाइना तो अपना भाई है, पाकिस्तान इतना शक्तिशाली है नहीं कि भारत पर आक्रमण कर सके, इसलिए भारत ने अपने आप को सुरक्षित समझा, ठीक है, और अपने आप को शांति से घिरा हुआ माना। यही उसकी सबसे बड़ी भूल हो गई। चाइना ने पीठ पर छुरा भोंका और भारत पर आक्रमण कर दिया, भारत को कमजोर समझ करके। ठीक है, यही कारण रहा कि भारत को भारी नुकसान उसमें उठाना पड़ा, हार का दंश झेलना पड़ा। फिर भारत रक्षा नीति और विदेश नीति पर विचार करने में मजबूर हो गया। तो विदेश नीति का जो विकास का दूसरा चरण आया, उसमें वर्ष उन्नीस सौ बासठ में चीन के द्वारा भारत पर हमला कर दिया गया। उन्नीस में चीन के द्वारा परमाणु परीक्षण किया गया। 1971 में अमेरिका एवं चीन के बीच मित्रता स्थापित हो गई और इसमें पाकिस्तान की भूमिका उल्लेखनीय थी। इन सभी पॉइंट्स को यदि देखा जाए तो भारत के पास बहुत ही बड़ा दबाव आने लगा, भारत की संप्रभुता पर खतरा मंडराने लगा। अब भारत के पास सबसे बड़ी चुनौती थी कि चीन के सापेक्ष शक्ति संतुलन स्थापित करें। शक्ति संतुलन क्या होता है दोस्तों? जैसे आप दो मित्र हैं, ए है एक और आप बी हैं, या किसी गाँव में एक मित्र ए है, एक ए ए और बी है, दोनों पड़ोसी हैं, पड़ोसियों में अक्सर झगड़ा होता रहता है। ए के पास ए के फोर्टी सेवन है और बी के पास एक लाठी है, ठीक है। तो यहाँ पर शक्ति असंतुलित है, ए बी को आराम से दबा देगा, ए क्या करेगा, बी को आराम से दबा देगा और इससे अपना काम भी करवा लेगा, जब चाहे तब इसके घर में घुस जाएगा, ठीक, लूटपाट करेगा, मारेगा पीटेगा, आ जाएगा और बी कुछ नहीं कर पाएगा। यही हाल होता है जब चाइना परमाणु शक्ति संपन्न हो गया, भारत के पास परमाणु शक्ति नहीं थी बल्कि सैन्य शक्ति भी डामाडोल थी। तो ऐसी स्थिति में चाइना भी कभी भी भारत पर अतिक्रमण कर सकता था। जैसा कि जो सीमा विवाद आज चल रहे हैं, अगर भारत ने परमाणु शक्ति के बारे में न सोचा होता तो शायद आज स्थिति और कुछ आपको देखने को मिलती सीमाओं पर। भारत की जो स्थिति सशक्त है वो इसी कारण है क्योंकि शक्ति संतुलित हो गई है। तो भारत ने क्या किया, परमाणु हथियारों पर रिसर्च करना शुरू किया, इस पर काम करना शुरू किया, परमाणु कार्यक्रम लॉन्च किया और जल्द से जल्द प्रयास किया कि चीन की तरह उसके पास भी परमाणु शक्ति हो जाए। तो किसी गाँव में जैसा हमने बताया, जब ए के पास ए के फोर्टी सेवन है, बी अगर पिस्टल भी रख ले तो ये अब इसको धमका नहीं सकेगा, क्योंकि इस ये गोली भले खतरनाक है, हथियार ज़्यादा खतरनाक है भले, लेकिन यह हथियार भी पर्याप्त है इसकी जान लेने के लिए, है ना। तो यहाँ पे शक्ति कहीं ना कहीं संतुलित हो जाती है। अब यह भी नहीं सोचेगा इसके घर में घुसकर इसको मारने पीटने को, धमकाने को। तो कुछ यही होता है शक्ति संतुलन में। शक्ति संतुलन युद्ध को रोक देती है। शक्ति संतुलन, शीत युद्ध को शक्ति संतुलन के रूप में ही देखा जाता है, क्योंकि अमेरिका और रसिया दोनों के पास परमाणु हथियार हो गए थे, तो एक दूसरे पर कोई युद्ध थोप नहीं सकता था, कोई युद्ध करने की स्थिति में नहीं था, क्योंकि शक्ति संतुलित हो गई थी।
ऐसे में इसीलिए शीत युद्ध कहा जाता है इसको, युद्ध में परिणत नहीं हो सका। अगर परमाणु शक्ति परमाणु शक्ति से संपन्न या तो एक राष्ट्र होता या दोनों राष्ट्र न होते तो यहाँ पे युद्ध की संभावना प्रबल हो जाती, युद्ध हो जाता। तो ऐसे में इंदिरा गांधी उस समय प्रधानमंत्री थी भारत की, उनकी क्या विदेश नीति रही देखिए। इंदिरा गांधी के द्वारा नेहरू की आदर्शवादी नैतिकतावादी विदेश नीति के स्थान पर यथार्थवादी नीति का पालन किया। यथार्थवादी नीति मतलब जैसी परिस्थिति है उसके अनुसार विदेश नीति का निर्माण करना, ये इंदिरा गांधी की विदेश नीति थी। ठीक है, यथार्थवादी नीति जिसको कहा जाता है। विदेश नीति में राष्ट्रीय सुरक्षा को केंद्रीय महत्व दिया गया, सेनाओं के आकार को कई गुना बढ़ा दिया गया। 1971 में अमेरिकी चीनी पाकिस्तानी गठजोड़ का मुकाबला करने के लिए भारत एवं सोवियत संघ या रूस के बीच, उस समय सोवियत संघ था, के बीच शांति एवं मित्रता की संधि संपन्न हुई। ठीक है, तो यहाँ पे यह कहा जाने लगा भारत ने जो है गुटबाजी शुरू कर दी है, लेकिन यह गुटबाजी न होकर के यह क्या था, अपनी शक्ति को बढ़ाना था। अब जो एक भारत के खिलाफ गठजोड़ बन रहा था उसके मुकाबले में भारत की विदेश नीति थी, न कि गुट को तोड़ना या गुटनिरपेक्ष के उद्देश्य को यहाँ पर तोड़ा नहीं था भारत ने, ऐसा कहा जाता है, लेकिन तोड़ा नहीं था, बल्कि यह राष्ट्रीय सुरक्षा के दृष्टि से और राष्ट्रीय हित के दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण था। 1971 में भारत ने पाकिस्तान को बुरी तरह पराजित किया। उस समय जो स्थिति हुई आप जानते हैं, रसिया ने भारत का साथ दिया क्योंकि अमेरिका अपना बेड़ा हिंद महासागर में लेकर आ गया था, वह बढ़ रहा था भारत की तरफ, लेकिन रसिया के हस्तक्षेप के कारण उसको पीछे हटना पड़ा। तो यही कारण रहा कि भारत की विदेश नीति सफल रही वहां पे। तो 1971 में अगर ऐसा न किया होता, रसिया साथ संबंध न जोड़ा होता, अपनी वही जो नेहरू की आदर्शवादी नीति है उसमें कायम रहता, तो भारत जो 1971 में कर पाया वह चीज उलट भी सकती थी। ठीक है, 1974 में भारत के द्वारा शांतिपूर्ण परमाणु परीक्षण किया गया। विदेश नीति के अनेक परिवर्तनों के बावजूद देश की आर्थिक व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं हुआ। भारत में सार्वजनिक उद्यमों की प्राथमिकता का सिद्धांत और मिश्रित अर्थव्यवस्था की नीति अपनाई गई। अर्थात जो यह चरण था उस समय जो आर्थिक उदारीकरण के बाद हुआ, वह स्थितियां क्या थी अभी हम आपको बताएंगे क्यों आर्थिक उदारीकरण भारत में अपनाया गया। लेकिन 1974 के आसपास या 1990 के अगर पीछे देखें तो तमाम तरह के कानून थे, ठीक है, जिससे पूंजीवाद को बढ़ावा नहीं मिल पाया। सार्वजनिक उद्यमों को भारत ने उनके विकास पर बल बल दिया उस समय पे, उस ईरा में, ठीक। तमाम तरह के प्रतिबंध, तमाम तमाम तरह के कर लगाए जाते थे आयात निर्यात पर, इसीलिए यहाँ आधारभूत संरचना का विकास नहीं हो पाया, ठीक, उद्योगों का विकास नहीं हो पाया, निवेशों को आकर्षित करने के लिए फैसले नहीं लिए गए, ठीक, तो इसीलिए आर्थिक व्यवस्था में कोई परिवर्तन नहीं देखा गया। अब विदेश नीति के तीसरे चरण को देखेंगे, 1980 के दशक में देखेंगे कि घरेलू परिस्थितियाँ क्या थी और वैश्विक वातावरण उस समय क्या था। तो हमने अभी तक देखा दूसरे चरण तक कि भारत ने मिश्रित अर्थव्यवस्था अवश्य अपनाई, लेकिन मुख्यतः जो जोर रहा भारत का, जो आ, आपका समाजवादी अर्थव्यवस्था है उसकी तरफ ज्यादा भारत का बल रहा, ठीक है। सार्वजनिक उद्यमों को बढ़ावा दिया गया, निजी उद्यमों की उपेक्षा की गई, उनके लिए सरलीकरण जो होने चाहिए, जो उदारीकरण की प्रक्रिया थी वो नहीं अपनाई गई, जिसके कारण क्या हुआ, सार्वजनिक उद्यम घाटे में जाने लगे। सार्वजनिक उद्यम घाटे में क्यों जाने लगे? क्योंकि यहाँ पर एक तो तकनीकी दृष्टि से कमजोर होते हैं, दूसरा कार्यकुशलता यहाँ पर कम होती है लोगों की, कार्यकुशल नहीं लोग होते हैं, कई तरह की दिक्कतें पाई जाती हैं जिसके कारण सार्वजनिक उद्यम घाटे में जाने लगे। अर्थ इनका बेहतर प्रबंधन भी नहीं होता है, निजी उद्यमों का प्रबंधन बेहतर होता है, लोग वहाँ कार्यकुशल लोग रखे जाते हैं, फालतू लोगों को निकाल दिया जाता है, लेकिन यहाँ पर ऐसा नहीं होता है, बैठ के लोग खाने वाले होते हैं। अर्थव्यवस्था की विकास दर निराशाजनक थी, इसीलिए यहाँ पर अर्थव्यवस्था में चूँकि उद्योगों पर बल नहीं दिया गया, उद्योगों का विकास नहीं हुआ, तो अर्थव्यवस्था की विकास दर निराशाजनक थी। कृषि मुख्यतः आय का साधन था। पहली बार उन्नीस सौ नवासी की लोकसभा चुनाव में किसी भी एक दल को स्पष्ट बहुमत नहीं मिला, जिससे देश में राजनीतिक अस्थायित्व की स्थिति उत्पन्न हो गई। इसके अलावा उन्नीस सौ इक्यानवे में देश की अर्थव्यवस्था के समक्ष भुगतान का संकट आ गया, भुगतान का संकट यह, और इसके अलावा ऋणग्रस्त हो गया भारत। तो एक प्रकार से भारत दिवालिया होने के कगार पर खड़ा था। तो उस समय परिस्थिति ऐसी थी कि आईएमएफ, वर्ल्ड बैंक, अन्य प्रमुख अमेरिका जैसे देशों का भी दबाव था काफी, ठीक है, ऋणग्रस्त हो चुका था भारत, भुगतान का संकट था, ठीक है, भुगतान का संकट अर्थात निर्यात आयात में बहुत ज्यादा का अंतर हो गया था।
इसके अलावा यदि वैश्विक परिदृश्य में देखें तो सिंगापुर, दक्षिण कोरिया, ताइवान जैसे छोटे-छोटे जो देश थे उनकी विकास दर 16 से 20 प्रतिशत की थी उस समय, जो टाइगर इकोनॉमी उस समय कहे जाते थे। इसके अलावा सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था लगातार गर्त में जा रही थी। एक प्रकार से समाजवादी अर्थव्यवस्था का विघटन हो रहा था। जहां जहां समाज, जो जो देश समाजवादी अर्थव्यवस्था अपनाए हुए थे वहां पर यही कमोवेश हालत थी, वो फेल्योर हो चुके थे। तो यह भी एक ऐसी चीज थी जिसने पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की तरफ भारत का ध्यान आकर्षित किया या फिर मजबूर कर दिया भारत को दोबारा अपनी आर्थिक नीतियों के बारे में सोचने के लिए। और आर्थिक नीति जब परिवर्तित हुई तो विदेश नीति में परिवर्तन देखा जाने लगा। तमाम रियायतें दी जाने लगी, जो तमाम कर लगा दिए गए थे, टैक्सेस लगा दिए गए थे, ठीक, उनके सरलीकरण की बात सामने आई या सरलीकरण का जरूरत पड़ा। इसके अलावा तमाम नियम कानून जो कठोर थे उद्योगों के विकास के लिए, उसमें भी ढील प्रदान कर की जाने लगी, ठीक है, या फिर उसकी रणनीति बनाई गई। तो इसके परिणत के रूप में क्या आया, उन्नीस सौ इक्यानवे में उदारीकरण को पूर्णतः अपना लिया गया भारत में, और धीरे-धीरे जो प्रतिबंध थे वो समाप्त किए जाने लगे, जो आर्थिक प्रतिबंध थे, जो आर्थिक कठिनाइयां थी उनको सरल किया जाने लगा, ठीक है, निवेशों को आकर्षित किया जाने लगा, ठीक, तब जाकर आज जिस स्थिति में हम आए हैं यह स्थिति आ पाई। तो भारत की विदेश नीति में जो परिवर्तन हुआ 1990 के बाद, खासकर उन्नीस सौ इक्यानवे में, तो क्या हुआ, पहली बार भारत में समाजवादी आर्थिक प्रणाली के बजाय उदारीकरण एवं निजीकरण की नीति अपना ली गई, जो कि पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के एक प्रमुख गुण होता है। इसलिए विदेश नीति में विचारधारा के बजाय अर्थव्यवस्था, व्यापार, निवेश का महत्व बढ़ गया। अब अफ्रीका और लैटिन अमेरिकी देशों के साथ व्यापार एवं निवेश पर बल दिया गया, इसलिए विदेश नीति में विचारधारा का महत्व कम हो गया। इसके अलावा आर्थिक गतिविधियों को प्राथमिक बनाते हुए पूर्व की ओर देखो कि जो नीति है, विदेश नीति की शुरुआत इसके माध्यम से की गई। भारत ने पूर्व के जो देश थे वहां से व्यापार को सुदृढ़ करने के लिए कदम उठाए। अमेरिका के साथ आर्थिक एवं सामरिक संबंधों को सुदृढ़ करने पर केंद्रीय बल प्रदान किया गया। इसके अलावा विदेश नीति 1990 के दशक से में ज्यादा, अब जो विदेश नीति थी 1990 के दशक में ज्यादा प्रैग्मेटिक हो गई। प्रैग्मेटिक मतलब व्यवहारिक हो गई। जो आदर्शवादी उसके पहले थी, खासकर नेहरू के समय में, अब और ज्यादा जो चूंकि इंदिरा गांधी के समय में यथार्थवादी या व्यवहारिक हुई, 1990 के दशक में और ज्यादा व्यवहारिक होती गई और विदेश नीति में सक्रिय यथार्थवाद को अपनाया गया। विदेश नीति में सक्रिय यथार्थवाद अपनाते हुए म्यांमार की सैनिक सरकार के साथ भी भारत ने संबंध स्थापित किया।
उन्नीस सौ अट्ठानवे सक्रिय यथार्थवाद क्या होता है दोस्तों? सक्रिय यथार्थवाद मतलब इसमें क्या किया जाता है, राष्ट्रीय हित के लिए कुछ आदर्शों से समझौता किया जाता है, ठीक है। आर्थिक अपने जो है, इसका अर्थ है कि जहाँ पर गलत ढंग से सरकार बनी है, ऐसा नहीं, लोकतांत्रिक सरकार जहाँ पे नहीं है वहाँ से हम संबंध स्थापित नहीं करेंगे, ऐसा नहीं है। ये आदर्श छोड़ करके सक्रिय यथार्थवाद, हम वहाँ से भी संबंध स्थापित करेंगे अगर हमारा राष्ट्रीय हित वहाँ पर साधा जा रहा है तो, ठीक है। तो विदेश नीति में सक्रिय यथार्थवाद अपनाते हुए म्यांमार की सैनिक सरकार के साथ संबंध स्थापित कर लिया गया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में पहली बार भारत ने इजराइल के साथ भी कूटनीतिक संबंध स्थापित कर लिया। उन्नीस सौ अट्ठानवे में विदेश नीति, ये जो हम पीडीएफ आपको देंगे ग्रुप में, इसको आप थोड़ा सा सही कर लीजिएगा, धुंधला आया हुआ है। उन्नीस सौ अट्ठानवे में विदेश नीति में एक ऐतिहासिक निर्णय लेते हुए परमाणु विस्फोट किया गया। यह जो दोस्तों परमाणु विस्फोट था वह पहले वाले से अलग था। जो उन्नीस सौ चौहत्तर में इंदिरा गांधी के समय परमाणु विस्फोट हुआ था उसको शांतिपूर्ण बताया गया था, वो एक शांतिपूर्ण उद्देश्य से किया गया परमाणु परीक्षण था परमाणु कार्यक्रम के लिए। लेकिन जो उन्नीस सौ अट्ठानवे में किया गया यह बहुत ही गोपनीय ढंग से किया गया परमाणु परीक्षण था और इसका उद्देश्य शांतिपूर्ण न होकर विश्वसनीय न्यूनतम परमाणु प्रतिरोधक क्षमता हासिल करना था, उसका विकास करना था। विश्वसनीय न्यूनतम परमाणु प्रतिरोधक क्षमता क्या है दोस्तों? भारत की जो परमाणु नीति है वह यह है कि नो फर्स्ट यूज की नीति है। नो फर्स्ट यूज की पॉलिसी भारत की, भारत का सिद्धांत है। अर्थात भारत पहले परमाणु शक्ति परीक्षण नहीं करेगा, लेकिन उसके पास ऐसी प्रतिरोधक क्षमता है कि यदि कोई राष्ट्र परमाणु युद्ध करना चाहेगा या परमाणु हमला करेगा तो भारत भी सक्षम होगा उसका जवाब देने में, तब भारत उस पर परमाणु हमला कर देगा। तो न्यूनतम प्रतिरोधक परमाणु प्रतिरोधक क्षमता का विकास यह उद्देश्य था उन्नीस सौ अट्ठानवे परमाणु विस्फोट करने का। वर्ष 2001 के बाद सीमा पार आतंकवाद का मुद्दा विदेश नीति का केंद्रीय विषय बन गया। गुट निरपेक्षता, जैसा कि हमने बताया, गुट निरपेक्षता की प्रासंगिकता यदि देखा जाए आज के समय में, इसका अभिप्राय क्या है गुट निरपेक्षता का हम बता चुके हैं, तटस्थता के कैसे अलग है ये भी बता चुके हैं, ठीक है। गुट निरपेक्षता क्यों, सवाल क्यों उठा, प्रासंगिक है या नहीं, हमने बताया कि जब दो गुटों में विश्व विभाजित था तो उन दोनों गुटों से अलग रहकर स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करने के लिए गुट निरपेक्षता की नीति भारत जैसे देशों के लिए, देशों के द्वारा अपनाई गई, जिसका भारत ने नेतृत्व किया। लेकिन जब यह गुट समाप्त हो गए उन्नीस सौ इक्यानवे में, एक ध्रुवीय विश्व हो गया, तो यह कहा जाने लगा जब गुट ही नहीं रहे तो गुट निरपेक्षता की क्या जरूरत है। तो हमने आपको बताया कि वह तटस्थता यदि होती, तटस्थता क्या होता है, हमेशा चाहे सही हो एक व्यक्ति, एक गलत हो, यदि आप दो मौन खड़े रहते हैं, दोनों का साथ नहीं देते हैं, तो इसको तटस्थता कहते हैं। लेकिन गुट निरपेक्षता क्या रहेगा, यहाँ पर कोई सही काम कर रहा है, यहाँ कोई गलत काम कर रहा है, तो आप सही का साथ दें, यह गुट निरपेक्षता होती है। यही आत्मा है गुट निरपेक्षता की, इसलिए तटस्थता से अलग है यह। तो यहाँ पर इसीलिए यह प्रासंगिक है क्योंकि यह गुटों के लिए नहीं बना था, बल्कि यह स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करने के लिए, उपनिवेशवाद साम्राज्यवाद के विरोध के लिए बना था, जो कि कहीं न कहीं आज भी देखा जाता है। नव नव उपनिवेशवाद, नव साम्राज्यवाद का विरोध करता है। भारत सशस्त्रीकरण का विरोध करता है, निःशस्त्रीकरण का समर्थन करता है, ठीक है। आतंकवाद, ठीक, आतंकवाद, भूख, अल्प विकास, इन सबसे जो घिरे देश हैं इनका नेतृत्व करता है। संयुक्त राष्ट्र संघ में इनसे जुड़े मुद्दे उठाता है, जलवायु परिवर्तन से जुड़े मुद्दे उठाता है, इसके मामले में नेतृत्व करता है। तो इन सब के मामले में स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करता है। आर्थिक मामलों में स्वतंत्र विदेश नीति का पालन करता है। किसी का सैटेलाइट देश नहीं है, जिस तरह से पाकिस्तान कभी अमेरिका का तो कभी चाइना का सैटेलाइट स्टेट बन जाता है, लेकिन भारत अपनी स्वतंत्र विदेश का नीति का पालन करता है। आंतरिक और बाह्य मामलों में वह निर्णय लेने के लिए पूर्णतः स्वतंत्र है। तो गुटनिरपेक्ष विदेश नीति का मौलिक अभिप्राय जो है स्वतंत्र विदेश नीति है। विश्व के प्रत्येक मुद्दों पर उसके गुण और अवगुण के अनुसार प्रतिक्रिया व्यक्त करना इसका उद्देश्य है। समतापूर्ण मूलक शांतिपूर्ण विश्व का लक्ष्य गुटनिरपेक्ष का लक्ष्य है। सवाल क्यों उठा? सोवियत संघ के विघटन के बाद से ही गुटनिरपेक्ष विदेश नीति पर निरंतर सवाल उठाए जा रहे हैं, क्योंकि गुट ही नहीं तो कैसी गुटनिरपेक्षता। विदेश नीति में प्रत्येक राज्य अपने हितों को बढ़ाने के लिए कार्य करता है, इसलिए गुटनिरपेक्ष मंच से भारत के लिए कोई सीधा लाभ नहीं मिलता है, ऐसा आलोचकों के द्वारा कहा जाता है। लेकिन यदि गुटनिरपेक्ष विदेश नीति का मूल मर्म स्वतंत्र विदेश नीति है तो यह कभी अप्रासंगिक नहीं हो सकती और स्वतंत्र विदेश नीति को ही वर्तमान में सामरिक स्वायत्तता, स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी भी कहा जाता है, जिसके अनुसार भारत किसी महाशक्ति का पिछलग्गू नहीं होगा और अपने निर्णय किसी से निर्देशित होकर नहीं करेगा। विचारकों ने कहा कि साम्राज्यवाद, उपनिवेशवाद विरोधी आंदोलन के रूप में इसका महत्व कम हो सकता है, परंतु विश्व में अभी भी आर्थिक विषमता बनी हुई है, जिस संदर्भ में विकासशील देशों के सामूहिक सहयोग की आवश्यकता है, इसलिए यह प्रासंगिक प्रतीत होता है। यही कारण है कि भारत अपनी विदेश नीति ऐसी बनाए हुआ है कि वह इजराइल के साथ भी संबंध बनाता है, फिलिस्तीन के साथ भी संबंध बना लेता है, अरब कंट्रीज के साथ भी संबंध बना लेता है, ठीक है, अच्छे संबंध बना लेता है। तो यह सब भारत की स्वतंत्र विदेश नीति अर्थात गुट निरपेक्ष नीति का जो पालन किया है भारत जैसे देशों ने, उसी का यह परिणाम है।
परमाणु अप्रसार संधि की यदि बात करें, एनपीटी की बात करें, तो भारत ने क्यों इस पर हस्ताक्षर नहीं किया? यह भेदभावपूर्ण थी। हालाँकि इसका हम यहाँ पर थोड़ी चर्चा करते रहे हैं, विस्तार से चर्चा निशस्त्रीकरण वाले अध्याय में करेंगे। एनपीटी संधि उन्नीस सौ अड़सठ में हुई और इसे 1970 से लागू किया गया। इस संधि में लिखित है कि जिन राज्यों ने उन्नीस सौ अड़सठ से पहले परमाणु परीक्षण किया उन्हें परमाणु शक्ति संपन्न देश कहा जाएगा। ठीक है, उन्नीस सौ अड़सठ से पहले, देखिए यहीं से भेदभाव आपको समझ में आ जाएगा। अर्थात जो पाँच देश थे, अमेरिका, रूस, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन, इन्होंने कर लिया तो केवल इन्होंने, इन्हें ही परमाणु शक्ति संपन्न राष्ट्र कहा जाएगा। ये पाँच देश किसी भी अन्य देश को परमाणु हथियारों का प्रसार नहीं करेंगे और पाँच परमाणु शक्ति संपन्न देश अन्य राज्यों के लिए परमाणु तकनीक और ईंधन प्रदान कर सकते हैं। तो पूरी तरह से इन्हीं को ही सब कुछ मान लिया गया कि इनके पास ही परमाणु हथियार रहेंगे, अन्य जो देश हैं वो परमाणु का हथियार का स्वतंत्र विकास नहीं कर सकते हैं। कंडीशंस इसमें अप्लाई की गई कि इसका प्रयोग शांतिपूर्ण होना चाहिए, दूसरा कि उस राज्य ने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर कर दिया हो। तो भारत जैसे देशों ने इसे भेदभावपूर्ण करार दिया और इस पर हस्ताक्षर करने से मना कर दिया। अंतर्राष्ट्रीय परमाणु ऊर्जा एजेंसी, यहाँ पे इसका उल्लेख महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि यही परमाणु संयंत्रों की जो निगरानी का कार्य करती है, इससे जुड़े जो मुद्दे हैं यहीं पर उठाए जाते हैं। ठीक, एनएसजी क्या है, अक्सर चर्चा में रहती है, न्यूक्लियर सप्लायर ग्रुप जिसको कहते हैं, ये या परमाणु आपूर्तिकर्ता ग्रुप कहा जाता है इसको। भारत, अक्सर आप सुने होंगे कि भारत इसमें सदस्यता के लिए बहुत लालायित था। पिछले वर्ष देखा जाए, जब जब से अमेरिका ने भारत को एस टी ए टू का दर्जा दिया है, एस टी ए का, S T A one, S T two, वो क्या है मैं आपको बता दूँगा। भारत परमाणु, भारत और अमेरिका के जो संबंध हैं उनको जब हम पढ़ाएँगे तो आपको बता देंगे उस चीज़ को। लेकिन यह जान लीजिए कि उसके बाद, उसमें शामिल होने के बाद भारत को अब एनएसजी की जरूरत नहीं रह गई है। ठीक है, तो एनएसजी जुड़ा मुद्दा जो था उसको समझ लेते हैं कि किस किस ने विरोध किया, क्यों विरोध किया, चाइना का क्या रोल रहा विरोध करने में और किन देशों का समर्थन रहा, ये सब देखेंगे। यह 1975 में गठित किया गया, जिसमें वर्तमान में 48 सदस्य हैं। इस समूह का निर्माण परमाणु प्रसार को प्रतिबंधित करने के लिए किया गया है, जिसके अनुसार एनएसजी के सदस्य उन्हीं राज्यों को परमाणु ईंधन और तकनीकी प्रदान करेंगे जिन्होंने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर कर दिया है। जो एनपीटी है उस पर हस्ताक्षर करना जरूरी है। हालाँकि भारत ने इस पर हस्ताक्षर नहीं किया है, लेकिन फिर भी भारत को एक जिम्मेदार राष्ट्र मानते हुए, ठीक है, एक प्रमुख राष्ट्र मानते हुए एनएसजी के सदस्यों द्वारा ढील दी गई और जो परमाणु ईंधन है और तकनीकी है उनको प्रदान करने का निर्णय लिया गया। एनएसजी का सदस्य वही देश हो सकता है जिसने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर कर दिया है। वर्ष 2008 में भारत अमेरिका सिविल परमाणु समझौतों के बाद एनएसजी के सदस्यों के द्वारा भारत को विशेष छूट प्रदान कर दी गई, जिसके अनुसार भारत विश्व का एकमात्र देश है जिसने परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर नहीं किया है, फिर भी उसे परमाणु तकनीक और परमाणु ईंधन प्राप्त हो रहा है। भारत की सदस्यता का मुद्दा जो रहा उसमें एनएसजी में अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, रूस जैसे देश भारत की सदस्यता के समर्थक हैं, चाइना को छोड़ करके। परमाणु आपूर्तिकर्ता समूह के छोट छोटे देशों में स्विट्जरलैंड, आयरलैंड, ऑस्ट्रिया जैसे देशों के द्वारा भारत की सदस्यता का विरोध किया गया, लेकिन यह विरोध भारत के खिलाफ न होकर यह परमाणु प्रसार के विरोध में था। एनएसजी में चीन के द्वारा भारत की सदस्यता का सीधा विरोध किया जा रहा है। चीन के अनुसार भारत ने परमाणु अप्रसार संधि एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किया है, इसलिए पहले एनएसजी के द्वारा एक सुनिश्चित प्रक्रिया का निर्माण होना चाहिए जिसमें उन देशों की सदस्यता के मानक का निर्धारण हो सके जिन्होंने एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किया है। कुल मिलाकर वह पाकिस्तान को भी इसमें जगह देना चाहता है भारत के साथ साथ। परमाणु अप्रसार एनएसजी में भारत की सदस्यता की बात की जाए तो आयरलैंड, ऑस्ट्रिया जैसे एनएसजी के सदस्य भारत की सदस्यता को परमाणु हथियारों के प्रसार में सहायक मानते हैं, क्योंकि इनका मानना है कि भारत को स्थान मिलेगा, कल पाकिस्तान जैसे देश भी इसमें जगह मांगेंगे, तो परमाणु हथियारों के प्रसार में सहायक मानते हैं। परमाणु अप्रसार समर्थक देश भारत के उस विशेष दर्जे के भी विरोध विरोधी हैं जिसके अनुसार भारत को एनपीटी पर हस्ताक्षर किए बिना ही परमाणु तकनीक एवं ईंधन प्राप्त हो रहा है। भारत के पास परमाणु हथियार हैं, परंतु भारत किसी भी अप्रसार संधि अथवा समूह का भाग नहीं है, इसलिए भारत की सदस्यता से अप्रसार में सहायता मिलेगी, क्योंकि भारत इसमें जब शामिल हो गया तो जो अप्रसार संधियाँ उस पर भी हस्ताक्षर करेगा। परमाणु कार्यक्रम भारत के पहले से ही चल रहे हैं, तो इसलिए अप्रसार में सहायता मिलेगी। भारत के द्वारा किसी भी देश के लिए परमाणु तकनीक अथवा ईंधन का अवैध लेन देन नहीं किया गया है, न ही किसी को कभी धमकी दी गई है परमाणु हमले की, जिसके कारण भारत को एक उत्तरदायी और जिम्मेदार राज्य माना जाता है। भारत की सदस्यता से भारत को परमाणु बिजली उत्पादन के लिए ज्यादा संसाधन उपलब्ध होंगे, इसलिए इस समूह की सदस्यता से परमाणु प्रसार नहीं बढ़ेगा।
क्योंकि भारत पहले से ही स्पष्ट कर चुका है कि उसका शांतिपूर्ण उपयोग वह करना चाहता है। एनएसजी भारत और चीन की बात की जाए, चीन की क्या भूमिका रही, तो अमेरिका और अन्य यूरोपीय देशों के द्वारा भारतीय सदस्यता के समर्थन से भारत विश्व राजनीति में शक्तिशाली देश बनकर उभरेगा। चीन एनएसजी के सदस्य होने के बावजूद पाकिस्तान को परमाणु रिएक्टर के स्थाना में, स्थापना में सहयोग कर रहा है, जबकि पाकिस्तान ने भी एनपीटी पर हस्ताक्षर नहीं किया है। चीन पाकिस्तान की सदस्यता का समर्थक है। चीन का मानना है कि यदि भारत सदस्य हो गया तो पाकिस्तान की सदस्यता प्रभावित हो जाएगी, क्योंकि एनएसजी का निर्णय आम सहमति से ही किया जाता है, तो भारत उसका विरोध कर देगा, चीन का मानना है। तो चीन चाहता है कि दोनों देश एक साथ ही उसमें शामिल हों, जबकि पूरा विश्व जानता है कि पाकिस्तान के हाथ में अगर लग गया परमाणु तकनीक ईंधन आने लगा तो पाकिस्तान उसका भारत के खिलाफ इस्तेमाल कर सकता है, या फिर आतंकवादियों को वह पनाह देता है, आतंकवादी उसका देश चलाते हैं, तो आतंकवादियों के हाथ में अगर तकनीक लग गई तो पूरे विश्व का क्या होगा, तो यह एक खतरे का विषय है। चीन की चिंता परमाणु प्रसार को लेकर नहीं है, बल्कि भारत की सदस्यता को लेकर है। एनएसजी की सदस्यता से भारत को क्या लाभ होगा दोस्तों? एनएसजी की सदस्यता के बाद भारत को एनएसजी के सभी सदस्यों के साथ अलग-अलग समझौते करने की आवश्यकता नहीं होगी, एक साथ उसको सबसे सहायता प्राप्त हो जाएगी। दूसरा, एनएसजी के प्रावधानों में भविष्य में होने वाले परिवर्तनों में भी भारत की भूमिका निर्णायक होगी, क्योंकि भारत भी उसमें निर्णायक देश के रूप में होगा। विश्व में भारत को एक उत्तरदायी राज्य का दर्जा प्राप्त होगा। वर्तमान में भारत को उपलब्ध विशेषाधिकारों की आलोचना करने का अवसर किसी भी देश को नहीं मिलेगा, जैसा कि जो छोटे राष्ट्र हैं जो अप्रसार के समर्थक हैं वो करते आए हैं। सदस्यता की संभावना, यदि संभावना की बात की जाए तो एनएसजी के सदस्यों में कई ऐसे देश हैं जिन्होंने एनएसजी की सदस्यता के बाद परमाणु अप्रसार संधि पर हस्ताक्षर किया, जिसमें फ्रांस भी उल्लेखनीय है। तो ऐसा माना जा रहा है कि भारत भी एनएसजी में सदस्य हो जाएगा तो वह भी एनपीटी पर हस्ताक्षर कर देगा। इससे यह प्रतीत होता है कि एनएसजी के सदस्यता के लिए एनपीटी पर हस्ताक्षर अनिवार्य नहीं है। तो चूँकि फ्रांस जैसे देशों ने पहले ही एनपीटी, पहले ही एनएसजी की सदस्यता ग्रहण की थी और बाद में एनपीटी पर हस्ताक्षर किया, तो भारत भी ऐसा कर सकता है। तो ऐसा कोई प्रतिबंध नहीं है, अनिवार्यता नहीं है। परमाणु अप्रसार संधि और एनएसजी दोनों अलग-अलग हैं, क्योंकि एनएसजी देशों का एक अनौपचारिक समूह है जिसकी सदस्यता के लिए किसी संधि पर हस्ताक्षर करना आवश्यक प्रतीत नहीं होता है। एनएसजी के ज्यादातर सदस्य भारत की सदस्यता के समर्थक हैं, इसलिए सदस्यता मिलने की प्रबल संभावना है।
खासकर अमेरिका पूरी जान लगा दे रहा है भारत को सदस्यता दिलाने में, तो आज नहीं तो कल भारत को सदस्यता मिल ही जाएगी। मोदी सरकार की विदेश नीति के बारे में देखा जाए तो देश की विदेश नीति हम पढ़ेंगे केवल क्योंकि काफ़ी लोग बोलने लगते हैं कि आप जो है मोदी के प्रवक्ता हो गए या बीजेपी बीजेपी के प्रवक्ता हो गए हैं। तो इसमें मैं ज़्यादा तारीफ नहीं करूँगा सरकार की, ज़्यादा अंदर न जाते हुए सिर्फ ऊपरी बातें आपको बता दे रहा हूँ। मोदी सरकार की विदेश नीति जो है, देश की विदेश नीति राष्ट्रीय हितों के द्वारा निर्धारित होती है और सरकार बदलने से राष्ट्रीय हितों में परिवर्तन नहीं होता है। जो राष्ट्रीय हित हैं वो तो सेम रहते हैं, नीतियां परिवर्तित हो जाती हैं। उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा या उसका प्रभाविता, नीतियां जो थी पहले से भी अगर चली आ रही हैं तो उसकी जो प्रभाविकता है उसमें वृद्धि हो जाती है सरकार यदि प्रबल हो तो, जैसा कि अभी देखा जा रहा है। उन्नीस सौ चौरासी के लोकसभा चुनाव के बाद पहली बार सोलहवीं लोकसभा चुनाव में किसी एक दल को लोकसभा में पूर्ण बहुमत प्राप्त हुआ, अर्थात मोदी सरकार को, और नरेंद्र मोदी का उभार एक शक्तिशाली प्रधानमंत्री के रूप में देखा गया। उसका कारण एक यह भी है कि उनको अनुभव था पंद्रह साल मुख्यमंत्री पर रहने का, किसी राज्य को चलाने का। इसके अलावा वहाँ पर राज रहते हुए काफ़ी निवेश उन्होंने अपने राज्य में आकर्षित किए, काफ़ी संबंध बनाए विदेशी देशों, विदेशी राष्ट्रों के साथ। तो एक अनुभव भी रहा। दूसरा, निर्णय लेने के लिए शक्ति चाहिए होती है बहुमत की, जो कि सरकार बहुमत में तो उसको पूरी शक्ति मिली, निर्णय लेने की एक प्रकार से स्वतंत्रता हासिल हुई नरेंद्र मोदी को। तो इसलिए भी एक शक्तिशाली प्रधानमंत्री के रूप में देखा जा रहा है इनको, जिसके यह भारत ही नहीं पूरा विश्व देख रहा है, जिसके प्रभाव प्रभाव विदेश नीति में स्पष्ट रूप से दिखाई देते हैं, जो निम्नलिखित हैं। क्या क्या हैं? भारत के द्वारा विदेशों के साथ किए गए समझौतों और आधारभूत संरचनाओं के निर्माण में अत्यधिक विलंब किया जाता रहा है। अगर इसके पहले देखा जाए तो काफी निर्णय बहुत समय लग गए लेने में, ठीक है। अभी राफेल के मामले में देख लिया जाए तो त्वरित निर्णय लिया गया, जो बहुत ज़्यादा लेट होने की संभावना थी। हालाँकि राजनीतिक जो उद्देश्य हैं, जो हित हैं, उन उसमें उसको साधने के चक्कर में विपक्षी दलों के द्वारा, खासकर जो विपक्षी मुख्य पार्टी है कांग्रेस के द्वारा, काफी व्यवधान उत्पन्न किए जा रहे हैं। तो वर्तमान सरकार ने इसे त्वरित और तात्कालिक रूप से क्रियान्वित करने पर बल दिया है। इसलिए वर्तमान विदेश नीति को फास्ट ट्रैक विदेश नीति के रूप में देखा जा सकता है। ठीक, प्रधानमंत्री के द्वारा फ्रांस के साथ रक्षा समझौतों को क्रियान्वित करने के लिए हस्तक्षेप किया गया। उन्होंने विदेशों में रहने वाले भारतीयों के साथ सीधे संबंध स्थापित करके भारत की सकारात्मक छवि निर्मित करने का प्रयत्न किया और भारत को विश्व के निवेश के लिए बेहतर देशों की सूची में खड़ा कर दिया। इसलिए मोदी ने तमाम तरह की विदेशी यात्रा की, लगभग सभी देश वो घूम आए। वहाँ के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने के लिए वहाँ पे जो भारतीय पहले से मौजूद हैं उन, उनको वहाँ पर प्रेरित प्रेरित किया उन्होंने। अमेरिका के साथ, अमेरिका, जापान जैसे दो देशों के साथ संबंधों में जो स्थिरता थी उसको बहुत ज़्यादा गतिशील किया। तमाम तरह के बहुत बड़े-बड़े महत्वपूर्ण फैसले लिए गए। भारत में तमाम तरह के नियम कानून बनाए गए ताकि निवेशों को आकर्षित किया जा सके, यहाँ पर विश्वसनीयता बढ़ाई जा सके निवेशकों की। इसके अलावा विदेश नीति में पड़ोसी देशों को महत्व प्रदान करते हुए 17 साल बाद इस भारतीय प्रधानमंत्री की यात्रा हुई और 28 वर्षों बाद श्रीलंका की यात्रा की गई और अचानक 28 वर्षों बाद श्रीलंका की यात्रा की गई। अचानक बिना बताए पाकिस्तान की भी यात्रा की, जिसमें विदेश नीति गतिशीलता और सक्रियता दिखाई देती है। ऐसे ऐसे देशों में गए जहाँ से अभी तक भारत का कोई भी राजनयिक भी नहीं गया था, प्रधानमंत्री की बात छोड़िए, ठीक है। तो अंतर्राष्ट्रीय समुदाय से, वैश्विक समुदाय से सहायता समर्थन हासिल करने के सभी प्रयास किए गए, गतिशील प्रयास किए गए, त्वरित प्रयास किए गए। सांस्कृतिक कूटनीति के द्वारा जिसके प्रभाव अभी आने वाले अगले 10 सालों में अवश्य दिखाई पड़ेंगे। सांस्कृतिक कूटनीति के द्वारा भारत के सॉफ्ट पावर को बढ़ाने का प्रयत्न किया गया तथा लुक ईस्ट नीति को एक्ट ईस्ट नीति में परिवर्तित कर दिया गया, जिसके तहत तमाम सहायता राशि, अनुदान कार्यक्रम, ठीक, सहायता कार्यक्रम चलाए चलाए जा रहे हैं। तमाम परियोजनाएँ भारत के द्वारा पूर्व के कुछ देशों में चलाई जा रही हैं। अब थोड़ा सा यहाँ लुक ईस्ट पॉलिसी और एक्ट ईस्ट पॉलिसी को जान लेना आपको जरूरी है। भारत ने नीति मुख्यतः बनाई चीन का इस क्षेत्र में जो दक्षिण पूर्वी एशियाई या पूर्वी एशिया का जो क्षेत्र है, इसमें चीन का जो प्रभाव था उसको काटने के लिए भारत ने इस नीति को अपनाया था, लुक ईस्ट पॉलिसी को। उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद इस नीति को अपनाया गया था, जिसे उस समय जो उन्नीस सौ इक्यानवे में सरकार थी, प्रधानमंत्री पीवी नरसिंह राव की सरकार थी, उसी में विकसित और इसको लागू किया गया था। बाद में जो सरकारें आई, वाजपेयी जी की सरकार चाहे मनमोहन सिंह की सरकार आई, उन्होंने इसको कड़ाई से इसका पालन किया, कड़ाई से अपनाया।
तो इस नीति के तहत जो भारत ने श्रीलंका, थाईलैंड, इसके अलावा अन्य जो पूर्व एशियाई अर्थव्यवस्थाएँ हैं उनके साथ तमाम मुक्त व्यापार समझौते किए, उस पर हस्ताक्षर किए, जिसमें सिंगापुर जैसे देश के साथ, थाईलैंड के साथ तमाम तरह की योजनाएँ, जैसे थाईलैंड के साथ शीघ्र फसल योजना, सिंगापुर के साथ व्यापक आर्थिक सहयोग समझौता, ठीक। इसके अलावा लोकतंत्र, मानवाधिकार या फिर सामरिक हितों पर जोर देते हुए ताइवान, जापान और दक्षिण कोरिया के साथ संबंधों को काफी मजबूत किया भारत ने। दक्षिण कोरिया और जापान भारत में भारी विदेशी निवेश का स्रोत भी बने हुए हैं। इसी ईस्ट लुक ईस्ट पॉलिसी का यह परिणाम रहा है। इसके अलावा ये देश भी भारत के साथ संबंधों को महत्व देते हैं, बढ़ावा देने का हमेशा प्रयास करते रहते हैं। कहीं ना कहीं जापान जैसे देशों के साथ जो चीन का तनाव रहा है या फिर दक्षिण कोरिया के मुकाबले जो उत्तर कोरिया का चीन हमेशा सहयोग करता रहा है, तो दक्षिण कोरिया ने भी भारत के साथ संबंधों को मजबूत बनाने में अपना योगदान दिया या मजबूत बनाने का प्रयास किया है। इसके अलावा दक्षिण चीन सागर में जो स्थिति है, चीन के साथ संघर्षरत जो राष्ट्र हैं, वियतनाम, थाईलैंड जैसे, वो भी भारत का सहयोग चाहते हैं, भारत के साथ सहयोग संबंध पर जोर देते हैं। तो वर्तमान सरकार जब मोदी गवर्नमेंट आई तो इसने लुक ईस्ट नीति को अपर्याप्त माना। उसने इसके अलावा एक्ट ईस्ट नीति को अपनाया, एक्ट ईस्ट नीति की पॉलिसी पर जोर दिया। यह एक्ट ईस्ट नीति क्या है दोस्तों? भारत की जो एक्ट ईस्ट पॉलिसी है वो एशिया प्रशांत क्षेत्र में मौजूद जो देश हैं उनके साथ सहयोग सहभागिता को बढ़ावा देने के मकसद से यह भी लाई गई। इस नीति ने जो पूर्व की सरकार थे उनकी ओर से जो लुक ईस्ट नीति की ओर मन, अपनाया गया था उसको एक कदम एक कदम आगे बढ़ाया गया, जो कि बहुत पहले हो जाना चाहिए था। इसी नीति का एक परिचायक यह था कि 26 जनवरी के परेड में जो गणतंत्र दिवस था उसमें आसियान देशों को बुलाया गया था, आमंत्रित किया गया था। हालाँकि इसकी शुरुआत भी आर्थिक पहल के रूप में ही की गई थी और इसी के रूप में इसको देखा भी जा रहा था, लेकिन अब इसका असली स्वरूप सामने आ रहा है। अब इसे राजनीतिक, रणनीतिक और सांस्कृतिक अहमियत भी मिल गई है, हासिल कर ली गई है इसके द्वारा, जिसके तहत देशों के बीच बातचीत और आपसी सहयोग समझौतों को बढ़ाने के लिए एक तंत्र की शुरुआत भी की गई है। भारतीय प्रधानमंत्री ने और विदेश मंत्री ने तमाम यात्राएँ भी की हैं इन देशों की। भारत ने इस नीति के तहत ही Indonesia, Vietnam, Malaysia, Japan, Republic of Korea, Australia, Singapore और आसियान देशों के साथ ही एशियाई प्रशांत क्षेत्रों में मौजूद अन्य देशों के साथ संपर्क बढ़ाया है।
इसका मकसद क्या है दोस्तों? एक्ट ईस्ट पॉलिसी का अगर देखा जाए तो भारत एक्ट ईस्ट पॉलिसी ने जो है भारत आसियान देशों के बीच मौजूद जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, मैन्युफैक्चरिंग है, व्यापार है, स्किल डेवलपमेंट है, शहरी विकास, स्मार्ट सिटी के साथ जो मेक इन इंडिया का कॉन्सेप्ट है, इन पहलों पर जोर दिया है, निवेशों पर जोर दिया है। इसके साथ ही देशों के साथ कई तरह के कनेक्टिविटी प्रोजेक्ट्स, अंतरिक्ष, नागरिकों के बीच संपर्क बढ़ाना भी इसका मकसद है और इसमें गतिशीलता भी इसके माध्यम से लाई गई है ताकि इस क्षेत्र में विकास हो सके और लोग समृद्ध रहें। इसके साथ ही भारत इनका नेतृत्व भी कर सके। एक्ट ईस्ट पॉलिसी का उद्देश्य आर्थिक सहयोग, सांस्कृतिक संबंधों को आगे बढ़ाना और रणनीतिक साझेदारी को आगे बढ़ाना है। ठीक, तो अब यह नीति बदल करके लुक ईस्ट के साथ एक्ट ईस्ट भी हो गई है, इस पर जोर दिया जा रहा है। विदेश नीति में परिवर्तन गुणात्मक है या मात्रात्मक, यदि यह देखा जाए तो सरकार के द्वारा क्रियान्वित सभी नीतियाँ उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद शुरू की गई थी। लगभग सभी नीतियाँ जो सरकार अभी अपना रही है वह उन्नीस सौ इक्यानवे के बाद शुरू कर दी गई थी, लेकिन गतिशीलता नहीं थी, शिथिल थी, निर्णय लेने में देरी हो रही थी। लेकिन इस समय जो देखा जा रहा है गतिशीलता देखी जा रही है, निर्णय बहुत तेजी से लिए जा रहे हैं, इसीलिए ऐसा लग रहा है कि यह एकदम अलग पॉलिसी, लेकिन अलग पॉलिसी नहीं है, लगभग वही पॉलिसी है। अर्थ की प्रधानता नरसिंहा राव ने आरंभ किया, पड़ोसी पहले की नीति की शुरुआत गुजराल ने की तथा जिसमें हमने आपको बताया था गुजराल डॉक्ट्रिन तथा डायस्पोरा के संबंध में नीति निर्माण वाजपेयी सरकार में ने किया था। इसलिए वर्तमान सरकार की नीतियों में परिवर्तन मूलतः शैली का है, परंतु यह इतना प्रभावशाली है कि स्पष्ट रूप में दिखाई पड़ रहा है। गुट निरपेक्ष, अब देखिए ये प्रश्न आ सकते हैं आपके एग्जाम में, गुट निरपेक्ष विदेश नीति का मूल अभिप्राय स्पष्ट कीजिए और वर्तमान में किन कारणों से इसकी प्रासंगिकता पर प्रश्न उठाए जा रहे हैं। इसके अलावा एनएसजी की सदस्यता को लेकर भारत और चीन के बीच विवाद सैद्धांतिक नहीं है, बल्कि शक्ति संतुलन के विचार से जुड़े हुए हैं। तीसरा, विदेश नीति के निर्माण में प्रधानमंत्री की बढ़ती भूमिका कहाँ तक उचित है, उदाहरण सहित स्पष्ट करें। बाकी दो का तो आप लिख लेंगे, तीसरे की ड्राफ्टिंग आपको बता दे रहा हूँ। भारत में विदेश नीति के निर्माण का मूल दायित्व विदेश मंत्रालय का होता है, अक्सर आप पिछली सरकारों में देखते रहे हैं। भारत में संसदीय शासन की प्रणाली है जिसमें निर्णय मंत्रिमंडल के द्वारा किया जाता है, जिसका प्रधान कौन होता है, प्रधानमंत्री होता है। इसलिए विदेश नीति निर्माण में भी प्रधानमंत्री की निर्णायक भूमिका होती है।
वर्तमान सरकार में प्रधानमंत्री यह भूमिका ज्यादा प्रभावी दिखाई पड़ती है, प्रधानमंत्री की यह भूमिका, क्योंकि प्रधानमंत्री राजनीतिक रूप में अत्यधिक शक्तिशाली है। निर्णय का केंद्र देखा जा रहा है, प्रधानमंत्री ही अपने पास लिया हुआ है सारी शक्ति को, तमाम विदेश यात्राएँ स्वयं कर रहा है, तमाम निर्णय स्वयं ले रहा है। निर्णय लेने की स्वतंत्रता भी इसलिए है क्योंकि बहुमत की सरकार है, किसी का दबाव नहीं है। प्रधानमंत्री कार्यालय, इसका आप एग्जाम्पल भी दे सकते हैं कुछ चाहें तो। फिर निष्कर्ष में लिखेंगे, प्रधानमंत्री कार्यालय अत्यधिक प्रभावशाली है, परंतु यह कहना तार्किक नहीं है कि विदेश मंत्रालय की भूमिका अप्रासंगिक हो गई है, बल्कि प्रधानमंत्री कार्यालय की भूमिका अब प्राथमिक हो गई, यह कहना ज्यादा उचित है। अब हम अगले टॉपिक में आएँगे, भारत का अपने पड़ोसी राष्ट्रों या राज्यों के साथ संबंध। देखिए, राष्ट्र और राज्य कहीं भी लिखा रहेगा तो आप भ्रमित मत होइएगा, दोनों लगभग समान होते हैं। बस ये समझिए कि राष्ट्र मूर्त इकाई के रूप में होता है और राज्य अमूर्त इकाई के रूप में होता है। इसमें जब सांस्कृतिक चीजें जुड़ जाती हैं, ठीक है, जो गुणात्मक चीजें वो जुड़ जाती हैं, तो यह मूर्त स्थिति में हो जाता है। जब राज्य, तो राष्ट्र कहा जाने लगता है। इसीलिए राष्ट्र राज्य कहना ज्यादा उचित प्रतीत होता है। राज्य में जैसा कि हमने बताया चार महत्वपूर्ण बातें होनी चाहिए। क्या-क्या? एक तो निश्चित क्षेत्रफल या भूभाग होना चाहिए, दूसरा इस भूभाग में निवास करने वाली निश्चित जनसंख्या होनी चाहिए, तीसरा यह यहाँ पर सरकार होनी चाहिए, और चौथा क्या होना चाहिए? संप्रभु होनी चाहिए। सरकार किस कैसी होनी चाहिए? संप्रभुता युक्त सरकार होनी चाहिए। लेकिन यह जो जनसंख्या होती है दोस्तों, इसमें तमाम धर्म, जाति, संस्कृति के लोग होते हैं। इनका जब एकीकरण देखा जाता है एक राज्य के रूप में, तो यह राज्य न कहलाकर राष्ट्र कहलाता है, जो कि मूर्त, जो कि दिखाई पड़ने वाली इकाई होती है। तो यही मूल अंतर होता है राष्ट्र और राज्य में, ठीक है। तो राष्ट्र और राज्य में अंतर क्या होता है? नेशन या राष्ट्र शब्द लैटिन शब्द नेशियो से निर्मित है, जिसका अर्थ है जन्म या प्रजाति। इसमें भाषा, धर्म और संस्कृति की एकता हो सकती है। राष्ट्र हमारी एक सामूहिक पहचान है जो भाषा, धर्म, संस्कृति आदि से मिलकर बनती है। यह सामूहिक पहचान भावनात्मक या मनोवैज्ञानिक हो सकती है। वहीं राज्य एक अमूर्त संकल्पना है जिसमें बनने वाली सरकार जो होती है मूर्त होती है, ठीक है। यहाँ सरकार का मतलब होता है सारे, सरकार एक प्रकार से कार्यात्मक इकाई होती है, राज्य को चलाने वाली। राज्य तो दिखाई नहीं पड़ता है लेकिन सरकार दिखाई पड़ती है, ठीक है, राज्य का संचालन जो करती है। यहाँ सरकार का मतलब सेना या प्रशासन से है। भारत एक राष्ट्र है जिसका एक संविधान है, जिसकी नागरिकता है। राज्य एक वैधानिक संकल्पना है।
तो राज्य एक वैधानिक संकल्पना है। अब हम आपको एक और चीज बताते हैं कि अक्सर तीन शब्द आप देखते हैं, राष्ट्र, राज्य और देश। इनमें से जो राज्य और देश हैं दोस्तों, ये दोनों तो सेम हो सकते हैं, लेकिन राष्ट्र यह हमेशा सेम हो, राज्य और देश के बराबर हो या समानार्थी हो, यह आवश्यक नहीं है। राष्ट्र को आप जब कोई किसी देश का नक्शा बनाते हैं तो उस नक्शे से राष्ट्र को आप नहीं समझा सकते, क्योंकि ये एकीकरण से, एकता, सांस्कृतिक एकता, भौगोलिक एकता न होकर सांस्कृतिक एकता को यह दर्शाता है। ठीक है ना। कभी-कभी हम जैसे उत्तर प्रदेश है तो इसको राज्य बोल देते हैं, लेकिन क्या यह राज्य है? राज्य की चार जो परिभाषाएँ हैं, इसका निश्चित भूगोल तो है, इसका निश्चित, इसकी इसमें रहने वाली जनसंख्या निश्चित है, इसमें सरकार भी है, लेकिन यह सरकार क्या संप्रभु है? शायद नहीं, शायद नहीं, बिल्कुल नहीं, क्योंकि संप्रभु सरकार का अर्थ होता है कि आंतरिक मामलों में कोई बाह्य शक्ति हस्तक्षेप न करे, क्योंकि केंद्र कई मामलों में हस्तक्षेप करता है या निर्णय को प्रभावित कर सकता है, इसलिए वह संप्रभु कहाँ हुआ? तो ऐसे में राज्य कहना गलत हो जाता है। यदि इसको संप्रभुता पूरी तरह दे दी जाए निर्णय लेने की, तब यह राज्य हो सकता है। तो हम राज्य यूज करते हैं तो गलत करते हैं, एक्चुअली वह एक प्रांत हो सकता है, प्रदेश हो सकता है, राज्य नहीं हो सकता। राज्य हम कंट्री के लिए, देश के लिए यूज करते हैं। ठीक है, तो भारत एक राज्य है, एक देश है, एक राज्य है, लेकिन राष्ट्र एक अलग चीज है, नेशन एक अलग चीज है, राष्ट्र एक अलग चीज है। जैसे यहाँ पर दिया गया है कि भारत का एक संविधान है जो पूरे भारतीय समुदाय, विभिन्न भाषा के लोगों को, धर्म के लोगों को जोड़ता है, एकीकृत करता है, एकता के सूत्र में बांधता है। ठीक, तो यह क्या हुआ, एक राष्ट्र हुआ, एक राष्ट्र का उदाहरण हुआ। इसी तरह नागरिकता जो है, भारत में रहने वाला हर नागरिक भारत का नागरिक है, किसी प्रदेश विशेष का, किसी क्षेत्र विशेष का नागरिक नहीं है, इसलिए यह भी एकता का परिचायक है। तो ये जो चीजें हैं वो दिखा रही हैं कि भारत एक राष्ट्र है। ठीक है, भारत में सांस्कृतिक एकता पाई जाती है, भाषाई एकता पाई जाती है, धार्मिक एकता पाई जाती है, इसलिए भारत एक राष्ट्र भी है और राज्य भी है। इस तरह से भारत एक राष्ट्र राज्य है। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद। नेक्स्ट चैप्टर हमारा रहेगा भारत का पड़ोसी राज्यों के साथ संबंध, जिसमें भारत नेपाल संबंध से हम शुरू करेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद।